हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes पर। तो आज हम देखेंगे भारतीय संविधान से जुड़े अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों से संबंधित कुछ अनुच्छेद वाले प्रश्न, धर्म एवं संस्कृति जैसी अवधारणाओं से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए देखते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्न में से कौन से प्रावधान केवल अनुसूचित जनजातियों के लिए है? यहाँ पूछा है केवल अनुसूचित जनजातियों के लिए है। तो पद एवं सेवाओं में नियुक्ति, लोकसभा पदों में हेतु आरक्षण और राज्य विधानमंडलों में आरक्षण 332 या अनुसूचित क्षेत्र का निर्धारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, केवल अनुसूचित क्षेत्र का निर्धारण अनुसूचित जनजाति से संबंधित है। बाकी ये तीनों जो अनुच्छेद हैं या अनुसूचित जाति एवं जनजाति दोनों से संबंधित है। तो इनका भी क्वेश्चन पूछ लेता है स्पेशली करके कि किस अनुच्छेद के द्वारा पद एवं सेवाओं में नियुक्ति प्राप्ति होती है या नियुक्ति संबंधी आरक्षण मिलता है, या लोकसभा पदों हेतु आरक्षण किस अनुच्छेद के अंतर्गत है, राज्य विधानमंडल में आरक्षण किस अनुच्छेद के अंदर है देखा जाता है। तो ऐसा प्रश्न आता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची से संबंधित है अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग या अल्पसंख्यक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुसूचित जनजाति भारतीय संविधान की छठी अनुसूची से संबंधित है। अगला है, निम्न में से कौन सा एक सत्य है? संविधान की धारा 341 में अनुसूचित जाति को परिभाषित करती है। तो कहीं भी संविधान में अनुसूचित जाति या जनजाति की कोई भी परिभाषा दी नहीं गई है। अगला, संविधान में अनुसूचित जाति को परिभाषित करने हेतु संसद को सशक्त करता है, यह भी कथन गलत है। अगला है, संविधान अनुसूचित जाति को परिभाषित नहीं करता। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा कि संविधान अनुसूचित जाति या जनजाति की परिभाषा कहीं नहीं देता। अगला ऑप्शन है, अनुसूचित जाति को भारत सरकार अधिनियम 1918 में परिभाषित किया गया है। तो जैसा हमने बताया कि कहीं भी परिभाषा जैसे शब्दों का वर्णन नहीं किया गया है। निम्नलिखित में से किसने एक मूल संबंध भारतीय संविधान सत्रहवें अनुच्छेद से संबंधित है? तो कौन सा तथ्य जो है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह से संबंधित है? पिछड़े वर्गों का प्रतिनिधित्व, अस्पृश्यता का उन्मूलन, अनुसूचित जातियों जन का राजनीतिक प्रतिनिधित्व या अनुसूचित जातियों का लोक कार्यालयों में पदों का निर्धारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। यह सर्वाधिक पूछा जाने वाला प्रश्न है जो कि समाजशास्त्र में या तो मैच करने में दे देगा या सिंगल ऑप्शन में देगा, लेकिन यह अभी तक कई वर्षों के प्रश्नों में पूछा जा चुका है।
अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक में अवधारणाएँ दी हैं और सूची दो में उनसे संबंधित विचारक हैं। तो जैसा कि पश्चिमी और संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है, तो इसका आंसर हो जाएगा एम एन श्रीनिवास। तो पश्चिमी एवं संस्कृतिकरण एम एन श्रीनिवास से संबंधित है। सार्वभौमिकरण एवं स्थानीकरण की परिभाषा कौन देता है? मैकी मेरियट। इन्होंने परंपरा, लघु परंपरा एवं दीर्घ परंपरा के बारे में बताते हुए सार्वभौमिकरण एवं स्थानीकरण की व्याख्या की है। महान पर, परंपरा एवं लघु परंपरा की चर्चा कौन करते हैं? तो रॉबर्ट रेडफील्ड महान परंपरा एवं लघु परंपरा की चर्चा करते हैं। अगर कहीं महान परंपरा एवं लघु परंपरा दे देता है और उसमें रॉबर्ट रेडफील्ड नहीं है तो मिल्टन सिंगर या ऑप्शन में होगा, तो मिल्टन सिंगर इसका राइट आंसर होगा। अगला है सार्वभौमिकतावाद व विशिष्टतावाद, यह टालगट पार्सन से संबंधित है। इन्होंने अपने प्रकार्य प्रकार्यवादी व्याख्या में सार्वभौमिकतावाद एवं विशिष्टतावाद की अवधारणा की चर्चा की है। तो इसका सुमेलित है बी। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन के पुरोधा रहे हैं, अर्थात प्रमुख रहे हैं? B B Giri, B P Wadia, M K Gandhi या एस ए डांगे। तो इसका राइट आंसर डी होगा। भारतीय ट्रेड यूनियन आंदोलन के प्रमुख कौन रहे हैं? S A Dange. अगला, निम्नलिखित में से कौन एक पर्यावरणीय प्रक्रिया नहीं है शहरों में वृद्धि हेतु? केंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण, आक्रमण, द्विक परिवर्तन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने जादू का वर्गीकरण किया है? मॉर्गन, स्पेंसर, माइने, फ्रेजर। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा फ्रेजर। इसके अलावा मैलिनोवस्की भी जादू के बारे में बात करते हैं। Magic and magic science and religion and other essays, magic science and religion and other essays पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? B Malinowski, R Radcliffe Brown, J B Frazer या ई बी टाइलर। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा बी, बी माइल ए बी मैलिनोवस्की द्वारा magic science and religion and other essays पुस्तक लिखी गई है। अगला प्रश्न है, वह प्रचलन जो उत्तरी जापान के आइन समूहों में प्रचलित है, जिसे अपने शत्रु के चित्र को किसी वृक्ष पर टांग कर उसके सर और हृदय में कील गाड़ दिया जाता है, तो यह उदाहरण किस प्रकार के जादू का उदाहरण है? तो यह उदाहरण जो होगा संक्रामक जादू का उदाहरण होगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन से जोड़े सुमेलित हैं?
तो कौन से जोड़े सुमेलित हैं? तो बौद्ध धर्म में मठों की व्याख्या बात कही जाती है। अगला है जैन धर्म। जैन धर्म में इस बात की बात नहीं की जाती है, यह ईसाई धर्म से Related है। और ईसाई धर्म में प्रार्थना द्वारा मुक्ति की बात होती है। हिंदू धर्म में कर्म और धर्म की प्रधानता पाई जाती है। तो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। केवल ऑप्शन नंबर दो सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। निम्न में से किस देश में सिंतो सिंतो और बौद्ध दो मुख्य धर्म अस्तित्व में है? श्रीलंका, जापान, वर्मा या कोरिया। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। जापान के अंतर्गत सिंतो एवं बौद्ध धर्म सम्मिलित होते हैं। अगला है, हिंदुत्व से अलग धर्म में धर्मांतरित गृहस्थों हेतु शुद्धि आंदोलन लागू किया गया है। ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, आर्य समाज या राधा स्वामी समाज। तो प्रश्न है, हिंदू धर्म में अलग धर्म धर्मांतरित गृहस्थों हेतु शुद्धि आंदोलन, जो कि जो अगले दूसरे धर्म में चले गए हैं या दूसरा धर्म अपना लिए हैं, उनको फिर से हिंदू धर्म में आने के लिए धर्म शुद्धि आंदोलन चलाया गया था। वह ब्रह्म सॉरी आर्य समाज ने चलाया था। तो किसने चलाया था? आर्य समाज ने। अगला, वह आंदोलन जो यह अपेक्षा करता है कि अलौकिक शक्ति के हस्तक्षेप से समाज में आकस्मिक तथा व्यापक परिवर्तन आएगा, उसे कहते हैं पुनर्जीवीकरण आंदोलन, स्थानीय आंदोलन, प्राणधार आंदोलन या सहस्राब्दी आंदोलन। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। सहस्राब्दी आंदोलन के अंतर्गत अलौकिक शक्ति के हस्तक्षेप से समाज में आकस्मिक और व्यापक परिवर्तन आएगा। अगला है, जीवन पथ संस्कार की अवधारणा दी है। रेडक्लिफ ब्राउन, रॉबर्टसन स्मिथ या एडमंड लीच या एर्नाल्ड वान गनेप। तो जीवन पथ संस्कार की जो अवधारणा है वह वान गनेप से संबंधित है। अगला है, चर्च और संप्रदाय के बीच विभेद किसने किया है? दुर्खीम वाच, वेबर एवं ट्रोलेस, बेकर एवं फेंसरबेक और रेडक्लिफ ब्राउन, मालिनोवस्की व रेडक्लिफ ब्राउन। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चर्च एवं संप्रदाय के बीच विभेद वेबर और ट्रोलेस ने किया है। अगला, किस प्रकार के ग्राम भारत के पश्चिम तटीय दक्षिणी कनारा और केरल में पाए जाते हैं? एकीकृत ग्राम, फैले हुए ग्राम, एकीकृत ग्राम या केंद्रीकृत ग्राम और मरुस्थली मरुभूमि मरुभूमि ग्राम। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा कि भारत के पश्चिमी तटीय और दक्षिणी कनारा केरल में फैले हुए ग्राम पाए जाते हैं। अगला है, पंचायती राज के त्रिस्तरीय व्यवस्था की अनुशंसा किसने की है? बलवंत राय मेहता समिति, एल्विन समिति, ढेबर समिति या जयप्रकाश नारायण समिति। तो यह भी एक प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया कि पंचायती राज व्यवस्था के त्रिस्तरीय अनुशंसा किसने की है? तो यह बलवंत राय मेहता समिति है। अगला, समुदाय विकास कार्यक्रम भारत में कब प्रारंभ हुआ?
उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ बावन या उन्नीस सौ छप्पन। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ है। अगला, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद 335 में आरक्षण का प्रावधान करता है? तो अनुच्छेद 335 के अंतर्गत क्या सम्मिलित किया जाता है? सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति जन जनजातियों के लिए आरक्षण। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा कि सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लिए आरक्षण अनुच्छेद 35 के अंतर्गत व्याख्या की गई है। अगला प्रश्न है, भारतीय समाज की आधुनिकीकरण संबंधित है। समाज की संज्ञानात्मक संरचनात्मक विशेषताओं में परिवर्तन से, पश्चिमी जीवन शैली की स्वीकार्यता से, सांस्कृतिक पुनर्जागरण से या वैधानिक विवेकशीलता की स्वीकार्यता से। तो इसका राइट आंसर होगा, जब वैज्ञानिक विवेकशीलता को अपनाया गया तभी से इसकी स्वीकार्यता हुई है, अर्थात भारतीय समाज में आधुनिकीकरण का आगमन हुआ है। अगला प्रश्न है, किसने अस्पृश्यतों को सर्वप्रथम हरिजन कहा है? तो यह प्रमुख कोड किसका है कि सर्वप्रथम हरिजन किसने कहा? तो महात्मा गांधी ने अस्पृश्यतों को हरिजन शब्द से संबोधित किया है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन महिलाओं के उन्नयन हेतु उत्तरदायी नहीं है, अर्थात महिला सुधार आंदोलनों से संबंधित नहीं है। तो राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, स्वामी दयानंद सरस्वती या संत नामदेव। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, संत नामदेव महिलाओं से, महिलाओं के आंदोलनों से संबंधित नहीं है, महिलाओं की स्थिति के सुधार के लिए जो आंदोलन हुए हैं उनसे संबंधित नहीं है। जबकि राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, इन्होंने सती प्रथा को बंद कराया, बाल विवाह को बंद कराया और इसके अलावा ईश्वर चंद्र ने महिला शिक्षा पर विशेष बल दिया है। वहीं स्वामी दयानंद सरस्वती भी महिला शिक्षा के समर्थक रहे हैं। अगला है, रॉयल इंडियन नेवी विद्रोह कब हुआ था? जनवरी 1945, फरवरी 1946, मार्च 1947 या अप्रैल 1947। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, फरवरी 1946 में जब रॉयल नेवी ने विद्रोह किया तो यह उस समय का किसी नेवी का पहला विद्रोह माना जाता है और यह स्वतंत्रता प्राप्ति से जस्ट पहले की तत्कालीन घटना थी। अगला, servant of India society Bharat Sevak Samaj प्रारंभ हुआ 1918 में, 1905 में या 1910 में या 1907 में। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह 1905 होगा। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया नामक सोसाइटी भारत सेवक समाज का प्रारंभ 1905 ईस्वी में हुआ। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।